Good morning student, Saint Angels के ऑनलाइन क्लास में आज हम हिंदी व्याकरण में लिंग पढ़ेंगे। आज का हमारा विषय है लिंग। देखिए, सभी संज्ञा शब्द तो पुरुष बोधक होते हैं या स्त्री बोधक होते हैं। सभी हमने अपने लास्ट चैप्टर में संज्ञा पढ़ा था, हमने बताया था कि नामों को संज्ञा कहते हैं। अब उन्हीं नामों को कितने भागों में विभक्त किया गया है? देखिए, पुरुष बोधक होते हैं कुछ और कुछ होते हैं स्त्री बोधक। देखिए, आपके यहाँ पर चित्र में देखिए एक बार, छात्र विद्यालय जाता है और छात्रा विद्यालय जाती है। तो छात्र विद्यालय जाता है, ये है पुरुष बोधक, और छात्रा विद्यालय जाती है, ये है स्त्री बोधक। तो यहाँ पर हम इसके बारे में और जानेंगे। देखिए, बाईं ओर लेफ्ट साइड चित्र में छात्र शब्द पुरुष वर्ग से संबंधित है, जैसा कि अभी हमने आपको बताया, और दाईं ओर के चित्र राइट साइड में छात्रा शब्द स्त्री वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है। वस्तुतः जिस शब्द रूप से हमें पुरुष या स्त्री जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। जैसे संज्ञा के जिस रूप से हमें ये ज्ञात होता है, संज्ञा के जिस रूप से हमें यह ज्ञात होता है कि वह पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का है, उसे लिंग कहते हैं। लिंग के भेद। हिंदी के लिंग के दो भेद होते हैं। आपके हिंदी विषय में लिंग के दो भेद होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। सबसे पहले आता है हमारा पुल्लिंग। जिन संज्ञा शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है, जिन संज्ञा शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है उन्हें लिंग कहते हैं। क्या कहते हैं उन्हें? लिंग, अर्थात उन्हें पुल्लिंग कहते हैं। जैसे चूहा, लोटा, गायक, नर, हंस, छात्र, नौकर इत्यादि, और बहुत सारे नाम हैं जो पुल्लिंग शब्दों का बोध कराते हैं। उसी तरह से नेक्स्ट देखिए स्त्रीलिंग। जिन संज्ञा शब्दों से स्त्री जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे चूहिया, लुटिया, गायिका, नारी, हंसनी, छात्रा, नौकरानी आदि। तो इस प्रकार आपने जाना कि लिंग कितने प्रकार के होते हैं, लिंग किसे कहते हैं और लिंग के भेद कितने होते हैं। हिंदी में लिंग होते हैं दो, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। उसी तरह से संस्कृत में लिंग तीन होते हैं। लिंग के भेद कितने होते हैं? तीन, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। ठीक है, लेकिन हमारे हिंदी विषय में कितने हैं? दो। नेक्स्ट है आपकी लिंग की पहचान, कि लिंग की पहचान हमें किस प्रकार करनी है। देखिए, संज्ञा शब्द दो तरह के होते हैं, प्राणीवाचक और अप्राणीवाचक। संज्ञा शब्द कितने प्रकार के होते हैं? एक तो प्राणी और दूसरा अप्राणी। प्राणीवाचक शब्दों का लिंग निर्णय आसान होता है क्योंकि हम उसके नर रूप को पुल्लिंग और मादा रूप को स्त्रीलिंग कहते हैं। किंतु अप्राणीवाचक शब्दों में लिंग निर्णय करना मुश्किल हो जाता है। उनके साथ लगे विशेषण और क्रियापदों पर ध्यान देना पड़ता है कि वो किस विशेषण में यूज़ हो रहे हैं या उसमें क्या क्रियापद लग रहा है, उस पर हम ध्यान देंगे तब हमें ये ज्ञात होगा कि कौन सा हमारा पुल्लिंग है और कौन सा हमारा स्त्रीलिंग है। जैसे आगे देखिए, उसके साथ लिंग विशेषण और क्रियापदों का ध्यान देना पड़ता है। जैसे यह बड़ी कुल्हाड़ी है, जैसे ये बड़ी कुल्हाड़ी है तो हम किससे ज्ञात कर रहे हैं? विशेषण के आधार पर। बड़ी क्या है, जिसमें आपको देखिए रंगीन शब्द है बड़ी, तो उससे बड़ी से हमने क्या अर्थ लगाया कि स्त्रीलिंग विशेषण के आधार पर हमने लिंग का निर्णय किया। नेक्स्ट देखिए, मोती चमक रहा है, तो रहा है क्या है? पुल्लिंग, और इसको हमने किस आधार पर पहचाना है? क्रिया के आधार पर लिंग का हमने निर्णय किया। तो लिंग निर्णय संबंधी कुछ और परंपरागत नियम हैं जो इस प्रकार हैं, देखिए। अब आता है हमारा प्राणीवाचक संज्ञाओं का लिंग निर्णय। सामान्यतः पुरुष जाति का बोध कराने वाली संज्ञाएं पुल्लिंग तथा स्त्रीलिंग जाति का बोध कराने वाली संज्ञाएं स्त्रीलिंग होती हैं। सामान्यतः पुरुष जाति का बोध कराने वाली संज्ञाएं पुल्लिंग तथा स्त्री जाति का बोध कराने वाली संज्ञाएं स्त्रीलिंग होती हैं। किंतु कुछ संज्ञाएं नित्य पुल्लिंग तथा कुछ नित्य स्त्रीलिंग होती हैं, जैसे नित्य पुल्लिंग शब्द तोता, गैंडा, खरगोश, भेड़िया, खटमल, जिराफ, गीदड़, कौआ, उल्लू, मच्छर, बगुला इत्यादि। और जो हमेशा स्त्रीलिंग रहती हैं उनके भी कुछ शब्द दिए हैं, ध्यानपूर्वक देखिए। गिलहरी, मैना, भेड़, चमगादड़, बुलबुल, कोयल, मकड़ी, मछली, मक्खी आदि। उपयुक्त शब्दों के लिंग भेद के लिए इनसे पहले नर या मादा लगाया जाता है। कि कुछ जो होते हैं कि स्त्रीलिंग जो शब्द हमारे पुल्लिंग में प्रयोग होते हैं सेम वो स्त्रीलिंग में यूज़ होते हैं, लेकिन स्त्रीलिंग में प्रयोग करने के लिए उनके आगे मादा लगा दिया जाता है। जैसे कोयल, तो पुल्लिंग बनेगा आपका नर कोयल, मछली नर मछली, मक्खी नर मक्खी। नेक्स्ट देखिए, जैसे बगुला, तो बगुला हम किस में कहते हैं? पुल्लिंग में कहते हैं, और स्त्रीलिंग में मादा बगुला, खरगोश मादा खरगोश, मच्छर मादा मच्छर। अब देखिए उभयलिंगी शब्द।
उभयलिंगी शब्द कुछ शब्द वे होते हैं, वे स्त्रीलिंग के लिए प्रयुक्त होने पर, स्त्री के लिए प्रयुक्त होने पर स्त्रीलिंग और पुरुष के लिए प्रयुक्त होने पर पुल्लिंग शब्द का बोध कराते हैं। जैसे इनका लिंग निर्धारण क्रिया द्वारा होता है, इनका लिंग निर्धारण क्रिया द्वारा होता है। जैसे राजदूत, राष्ट्रपति, रिपोर्टर, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, इंजीनियर, डॉक्टर, सचिव, कुलपति, प्रोफेसर, सभापति आदि। राष्ट्रपति उस दिन विदेश यात्रा पर जा रहे थे, तो इससे क्या हमें संकेत मिलता है इस क्रिया से जा रहे थे तो क्या है? पुल्लिंग। राष्ट्रपति उस दिन विदेश यात्रा पर जा रही थी, तो क्रिया द्वारा लिंग का हमने निर्णय किया, तो जा रही थी अर्थात हमें ये बोध होता है कि ये स्त्रीलिंग है। तो इस प्रकार कुछ शब्द होते हैं उभयलिंगी जो दोनों में प्रयोग किए जाते हैं, किंतु क्रिया द्वारा हम उनका बोध करते हैं। पुल्लिंग शब्दों की पहचान, कुछ आपके और पुल्लिंग शब्द दिए गए हैं जो आपके अभ्यास करने के लिए बहुत आवश्यक हैं, ध्यान से पढ़िए और समझिए। परंपरा अनुसार कुछ शब्द सदैव पुल्लिंग माने जाते हैं, जैसे ग्रहों के नाम, जैसे ग्रहों के नाम शनि, चंद्र, सूर्य, मंगल, बुध, राहु, केतु आदि। और कुछ ये लोगों का अपवाद है कि पृथ्वी को स्त्रीलिंग भी कहते हैं, ये आता है अपवाद में। किसमें आता है? अपवाद में कि पृथ्वी स्त्रीलिंग है। तो ग्रहों के नाम हैं आपके किसमें? पुल्लिंग में। नेक्स्ट आता है देशों के नाम, कि किन किन देशों के नाम को हम पुल्लिंग में लेते हैं। देखिए, इंग्लैंड, पाकिस्तान, चीन, Japan, Nepal, Bharat, America, Mauritius, Vietnam आदि। अब पर्वतों के नाम दिए गए हैं, देखिए हिमालय, विंध्याचल, अरावली, कैलाश, यूराल, सतपुड़ा आदि। समुद्रों के नाम में प्रशांत महासागर, काला सागर, हिंद महासागर, अरब सागर आदि। तरल पदार्थों के नाम भी हैं दूध, पानी, तेल, रक्त आदि। और एक अपवाद में दिए गए हैं कुछ नाम, चाय, कॉफ़ी, लस्सी, चटनी आदि स्त्रीलिंग है। फलों के नाम भी हैं तरबूज, आम, संतरा, केला इत्यादि। ये किस नाम में दिए गए हैं? फलों के नाम हैं तरबूज, आम, संतरा, केला आदि। अपवाद में आता है खजूर, लीची स्त्रीलिंग है।
अनाजों के नाम में चावल, चना, जौ, गेहूं, बाजरा आदि। अपवाद में कुछ शब्द और हैं, सरसों, मक्का, अरहर तथा ज्वार स्त्रीलिंग में। वृक्षों और पौधों के नाम आम, जामुन, गुलमोहर, बड़, नीम, अशोक, अखरोट, सफेदा, केला, संतरा, अमरूद, बरगद, नींबू। अपवाद में है इमली, चंपा स्त्रीलिंग है। रतन एवं धातुओं के नाम हैं पुखराज, हीरा, मोती, जवाहरात, पीतल, लोहा आदि। और अपवाद में है चांदी स्त्रीलिंग। तो इस प्रकार यहाँ पर बहुत सारे नाम दिए गए हैं जो आपको ये संबोधित करते हैं, बताते हैं कि कुछ नाम हैं जो पुल्लिंग में लिए जाते हैं और आपके स्त्रीलिंग में दिए जाते हैं। तो इन नामों का अभ्यास करें, इन्हें पढ़ें, समझें।